बारिश व ठंड में हो रही गोवंशों की मौत। चित्रकूट सपा जिलाध्यक्ष अनुज सिंह यादव ने सरकार व जनप्रतिनिधियों के ऊपर लगाए गंभीर आरोप। चित्रकूट रामनगर विकासखंड अंतर्गत ग्राम पंचायत घुनुवा पशु आश्रय केंद्र का है, जहां बीते दिन से हो रही बारिश व भीषण ठंड में दो गोवंश परलोक सिधार गए। ग्रामीणों की माने तो पशु आश्रय केंद्र गौशाला में समुचित चारे भूसे व लाव की व्यवस्था न होने के चलते विषय ठंड में भवनों की मौत हो रही है। सवाल यह उठता है कि उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा गोवंशों के रख रखाव व उसके भरण पोषण के लिए समय समय पर ग्राम प्रधान की डिमांड के अनुसार बजट उपलब्ध कराया जाता है, उसके बावजूद हो रही गोवंशों की मौत पर जिम्मेदारों पर सवालिया पर खड़ा हो रहा है। आखिर कौन है जिम्मेदार इन बेजुबान निरीह गोवंशों का? पूरा मामला जनपद चित्रकूट के विकासखंड रामनगर के ग्राम पंचायत घुनुवा गौशाला का है। यहाँ पर बारिश व ठंड के चलते किसी प्रकार की सुविधा नहीं है। आखिर बेजुबानों का कोई सहारा नहीं।
आपके माध्यम से बताना चाहूँगा, सबसे पहली बात तो ज़िले में जितनी भी गौशालाएँ बनी हैं, उनमें ज़्यादातर गौशालाओं में 90 परसेंट गौशालाओं में ना तो पन्नी है, ना किसी में टीन शेड है, खुले आसमान में गाय रात भर भीग कर मर रही हैं। डेढ़ सैकड़े से ज़्यादा गाय अब तक मर गई हैं और प्रशासन कोई ध्यान नहीं दे रहा और ना ही उनके चारे भूसे कोई व्यवस्था कर रहा है और प्रशासन एकदम हाथ पे हाथ धरे बैठा है और आए दिन हर रोज गाय मर रही हैं, गौ माता मर रही हैं, कोई ध्यान नहीं दे रहा। ना तो जनप्रतिनिधि ध्यान दे रहे हैं, ना अधिकारी ध्यान दे रहे हैं। किसी भी आज किसी भी गौशाला में आप चले जाइए ज़िले के, किसी भी गौशाला में ना तो टीन शेड है ना पन्नी है। एक आध में पन्नी थी, वो भी रात में कई जगह आंधी की वजह से उड़ गई है और वहाँ पर रात भर गायें भीग रही हैं, मर रही हैं। ना तो प्रशासन का कोई नुमाइंदा वहाँ जा रहा है। ये बहुत दुखद घटना है कि डेढ़ डेढ़ सैकड़ा गाय मर चुकी हैं और वहाँ पर प्रशासन का कोई आदमी गया है, ना कोई जनप्रतिनिधि देखने गया है। इनके बड़े बड़े मंत्री लाल बत्ती लगाए घूम रहे हैं, गौ विभाग, सांड विभाग, लेकिन कोई विभाग वहाँ दिखाई नहीं दे रहा। सिर्फ हवा हवाई इनके काम चल रहे हैं। आज गौ माता मारी मारी घूम रही है और गौ माता के नाम पर रोटी खाने वाले भारतीय जनता पार्टी के ने, एक भी नेता और जनप्रतिनिधि कोई वहाँ गौशालाओं में दिखाई नहीं दे रहे। वो सिर्फ अब ये विभागों में दलाली कर रहे हैं और गौ के नाम पर इन लोगों ने देश के, देश को, प्रदेश की जनता को जो गुमराह किया है। आज सबसे ज्यादा गौ हत्या कोई कर रहा है तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार कर रही है।
ये देखा जा रहा है कि गायों की मौत के बाद भी उन्हें सम्मान।
आज ये हालात हैं गौ के कि इन्होंने जब जब चुनाव था, चुनाव के समय कहा था गाय हमारी माता है। अब चुनाव हो गया, अब कहते हैं गाय हमारी सबसे बड़ी दुश्मन है, माता नहीं रह गई है। उसको चील कौए नोच रहे हैं, कुत्ते खा रहे हैं। कोई प्रशासन का ना तो कोई नुमाइंदा देख रहा है, ना प्रशासन से कोई व्यवस्था है उनको आ, आ, मरी हुई गाय को दफनाने के लिए। ऐसे ही रोड में फेंक दिया जा रहा है, रोडों में एक्सीडेंट में गाय जो मर रही है उनकी कोई व्यवस्था नहीं कर रहा। इन्होंने हेल्पलाइन नंबर जारी किया है, उसमें हेल्पलाइन के नंबर के बगल से ही कई गाय बैठी है, अन्ना अन्ना पशु बैठे हैं, कोई उनकी जिम्मेदारी नहीं है, उनमें टैग लगा हुआ है। उनकी ना तो चारे की व्यवस्था है, ना भूसे की व्यवस्था है। किसी गौशाला में आप चले जाइए, वहाँ ना चारे की व्यवस्था है, ना भूसे की व्यवस्था है, ना पानी की व्यवस्था है, खुले आसमान में।
तो किसको जिम्मेदार समझ रहे हैं आप?
इसमें हम पूर्ण रूप से सरकार और, और जिले के अधिकारियों को और सरकार के जनप्रतिनिधियों को, जो भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत में इतनी बड़ी सरकार बना बनाकर आई है गऊ और गंगा के नाम पर, आज गऊ और गंगा दोनों दोनों को धोखा देने का काम भारतीय जनता पार्टी कर।